हिंदुस्टान से 30,000 करोड रुपए चोरी की मतलब अंदर से आवाज आ रही है और इस आवाज को कोई शांत नहीं कर सकता है नरेंद्र मोधी जी मैं समझता हूँ कि राच को आपको नीन नहीं आ रही है मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ कि जवाब जोते है राच को आपको आमिल अंबानी की फोटो जिखाई देगती है मैं जानता हूँ जवाब जोते है आपको Visuals which are coming in from Rahul Gandhi addressing youth congress leaders well this are the time when election of course is around the corner it's important for them to ensure that at the boot level the morale the josh is high which is why there are repeated meetings and now Rahul Gandhi is directly connecting with the youth congress workers to ensure that we drum up so pep talk there being given by Rahul Gandhi to the youth congress workers we are trying to listen in and see if he can dip in and hear what he's saying दिया है यूद के युवा पूरे देश में जाते हैं उनके सामने हिंदुस्तान का किसान हाथ जोर כे कहता है आप कंग्रेस के हो मगर नरेंद्र मोधी को मेसेज दो नरेंद्र मोधी को बताओ कि किसान का करजा माफ करे हमसे जिया नहीं जा रहा है हमें भविश्य नहीं दिखाई दे रहा है नरेंद्र मोधी जी को कुछ सुनाई नहीं देता लंबे भाशन दिये किसानों की मदद करूँगा सही दाम दिलवाऊँगा कुछ नहीं किया हमें दो दिन लगे उन्होंने साड़े तीन लाग करोर रुपे पंद्रा लोगों का मात किया हमने साथ बोला मध्यप्रदेश, शत्रीदगार, राजिस्तान दस दिन देखें कॉंग्रेस पार्टी तो आपका इतिहास है आप सीखिए आप में और BJP, RSS में बहुत बड़ा फ़रक है आप सच्चाई को समझते हो और आप सच्चाई को लेकर काम करते हो आप सच्चाई की रक्षा करते हो और जूट की रक्षा करते हैं और यूद कॉंग्रेस में यूद कॉंग्रेस में उनी लोगों को आगे बढ़ाया जाएगा जो सच्चाई की रक्षा करेंगे के दस दिल और मैं आपको बताता हूँ हम चुनाव जीते हैं हमारा चीफ मिनिस्टर चुना गिया और मैंने गेलोड जी से कहा बगेल जी से कहा कमल नाची से कहा कि देखिए आप अब चीफ मिनिस्टर बने हैं आपको मध्यप्रदेश चत्रिजगर राजिस्तान की जंताने युवाओने किसानों ने बनाया है आप अपने अपनी बने हैं कॉंग्रेस पार्टी अपने आप चुनाव में जीती है किसी और शक्ती ने कॉंग्रेस पार्टी को जिताया है वो शक्ती है मध्यप्रदेश चत्रिजगर राजिस्तान के अंदर जो आवाज है उसने आपको जिताया है हमने दस दिन कहा था आप इसको दस दिन नहीं जीजिए जल्दी से जल्दी कीजिए और मैं कुछी से कहता हूँ दो दिन दो स्टेट में दो स्टेट में एक दिन और एक स्टेट में दो दिन यहाँ पैसे की कोई कमी नहीं है इस देश में पैसे की कोई कमी नहीं है